Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो ये देखिए, मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप फटफट से जल्दी से खाना कैसे बना सकते हैं सुबह में, कैसे जल्दी जल्दी आप अपने कामों को निपटा सकते हैं, लंच कैसे अपना जल्दी से अच्छे से अच्छा tasty लंच बना सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें करने के लिए ना आपको नाइट टाइम पर करना पड़ेंगे अपने ये कुछ कुछ छोटे छोटे काम। मसाले फिल करना सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि मॉर्निंग में जितना टाइम हमारे पास होता है ना, उतने टाइम में हमें लगता है कि जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वही किया जाए। और ऐसे में अगर एक भी मसाला ख़त्म हुआ दिखता है ना, तो बहुत दिक्कत आ जाती है, क्योंकि उसे फिर से फिल करना पड़ता है और कई डब्बों में से पैकेट निकालने पड़ते हैं। तो बेटर है कि हम ये काम है ना रात में कर लें। और देखिए, मुझे तो ऑफ़िस नहीं जाना होता, लेकिन ऑफ़िस और स्कूल तो भेजना ही पड़ता है, तो मेरे पास भी सुबह बहुत कम टाइम होता है ये सब करने के लिए। तो मेरा मन था कि चलो मैं है ना राजमा बनाऊंगी। राजमा मेरे पास कम थे तो मैंने थोड़ी सी ना दाल ऐड कर दी। तो यहाँ आप रात में कोई भी सब्जी कुछ भी प्रिपेयर कर सकते हैं। जैसे मैंने राजमा लिया है, आप सुबह राजमा की जगह आप सुबह डायरेक्ट कोई दाल भी बना सकते हैं। लोबिया जिसको गलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आप बाई चांस भूल गए हैं और आपके पास सब्जी नहीं है तो वो भी बिल्कुल ऐसे ही बनती है। मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ। तो ये है कद्दू, जिसको मैंने ना काट लिए थे क्योंकि ये फिर ना ख़राब हो जाते हैं। आप इसकी जगह कोई और सब्जी भी कट करके रख सकते हैं। तो लीजिए, नेक्स्ट टाइम मॉर्निंग में मिलते हैं। तो यहाँ मॉर्निंग में है ना मेरी बेटी को तो जाना नहीं था, उसका बहुत लेट सर्कुलर आया था, तो मुझे पता चला कि उसकी छुट्टी है। हस्बैंड को जाना था और लेट जाना था, ये भी मैं भूल चुकी थी कि उनको लेट जाना है। तो सुबह पाँच बजे उठी थी, देन उसके बाद मैं जाके फिर सो गई। फिर मैं उठी हूँ साढ़े छः बजे। तो साढ़े छः बजे मैंने अपने है ना ये सारे काम करना शुरू कर दिए। बाथरूम जाने से पहले आ, मैं अपने है ना जो फ्रीज से निकालने वाली चीज़ें हैं पहले मैं वो निकालती हूँ। और अगर छोले राजमा या जो भी है वो मुझे कुकर में सीटी लगानी है तो वो काम मैं पहले करके जाती हूँ। जी हाँ, एकदम से उठ के है ना मैं किचन में ही आ जाती हूँ, क्योंकि है ना फिर मेरे पास मुझे लगता है कि उतना टाइम नहीं होता है अगर बेटा उठ जाएगा तो, क्योंकि छोटा है। बाकी आप पहले जो आपको ठीक लगे आप वो कर सकते हैं। तो यहाँ मैं इसे चढ़ा के अपना सीधा फ्रेश होने जाऊंगी, क्योंकि इनमें लगेगा टाइम और मुझे करने होते हैं फिर बहुत सारे काम। तो इसे मैं ऐसे चढ़ा के और नमक और हल्दी में डाल देती हूँ। खड़े मसाले मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं और उसी का ही जो खुशबू आएगी वो इसमें आएगी। देन उसके बाद मैं अपनी सब्जी को वॉश कर रही हूँ। इसको मैंने केवल कट किया था रात में, वॉश नहीं किया था। तो कट करके रखने से सुबह बहुत इजी हो जाता है सब्जी को फटाफट से बनाने का। तो लीजिए, बस पहले मेरी चाय।
क्योंकि जब तक चाय नहीं पीती हूँ तब तक मैं सिर्फ ऐसे ही काम कर रही होती हूँ, जैसे मेरी आँखें बंद हो अंदर से और बस मेरा काम चल रहा है क्योंकि वो इम्पोर्टेंट है। साथ के साथ चाय रखूँगी, ये मेरे काफ़ी देर तक बनती रहेगी, उबाल बहुत ज़्यादा देती हूँ तो इस वजह से ये पहले रख देती हूँ। साथ में मैंने दूध हुआ या घर के और भी कोई चीज़ रहता है, राइस वगैरह, वो सब मैंने निकाल के रखे हुए हैं। जो मैंने मेरा लेफ़्ट ओवर फूड था वो मैं पहले निकाल देती हूँ। अब मैं ना मसाले की तैयारी कर लूँगी, जिसमें मैं टमाटर, प्याज और लहसुन को कट करूँगी। तो इसमें भी बहुत ज़्यादा मुझे टाइम नहीं लगने वाला है। और जो मसाला मैं आपको बताने वाली हूँ उस वो मसाला बहुत इजी है, बस आपको ग्राइंड करना होता है। तो यहाँ मैं पहले इनको कट करके साइड में रख लूँगी, जिसके अंदर है ना आप अपनी सब्जी के अकॉर्डिंग उस पेस्ट को रेडी कर सकते हैं। मतलब आप पनीर बना रहे हैं तो इसके अंदर आप काजू मिक्स कर लीजिए, आप कुछ और बना रहे हैं तो इस तरीके से है ना पेस्ट को अलग-अलग तरीके से चेंज कर सकते हैं। मैं इन्हें सेपरेट नहीं रखूँगी। तो यहाँ मैं साइड में अपने चाय भी बना रही हूँ। तो मतलब औरतों को जितने हाथ दे दो ना उतने कम पड़ जाते हैं, बट ऐसा नहीं है कि हम एक काम कर रहे हैं तो दूसरे को करेंगे ही नहीं। तो साथ के साथ ना मेरे बहुत सारे काम चलते हैं। तो जैसे जैसे मेरी चाय हो रही थी रेडी, तो उसके साथ में मैं रख दूँगी अपने एक सब्ज़ी बनाने के लिए। जी हाँ, कोई भी सूखी सब्ज़ी, यहाँ जैसे मैंने कद्दू लिया है तो मैं गोभी, आलू या ऐसी कोई सब्ज़ी ले लेती हूँ। और सूखी सब्ज़ी को मैं प्याज, टमाटर या ऐसे किसी भी पेस्ट में नहीं डालती हूँ, सिर्फ ऐसे ही भून के बनाती हूँ। ये बहुत इजी रहता है, मसाले भी अच्छे रहते हैं, बस ऐसा रहता है कि इसको अच्छे से भूनना होता है। तो ये जब अच्छे से भुन जाते हैं ना तो मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती है कुछ और ऐड करने की। और ये सुबह के टाइम पे बहुत इजी सी सब्जी रहती है। कद्दू मैंने इसलिए किया क्योंकि मेरे पास है ना दो दिन से पड़ा हुआ था और ये ना फिर ख़राब हो जाता है, इसलिए कट करके रख दो ना तो बहुत सही रहता है, ज़्यादा लंबे टाइम के लिए चल जाता है। तो फिर इस वजह से मैं इसको मॉर्निंग में बना रही हूँ, अदरवाइज़ मैं दो सब्जियाँ नहीं बनाती हूँ। कद्दू अगर रहता है ना तो इसे बना लेती हूँ किसी भी और सब्जी के साथ, क्योंकि स्पेशल ना अलग से इसे नहीं खाया जाता है। ये फिर ना पूड़ी या पराठों के साथ खा सकते हैं, बट इसके साथ ना फिर कुछ और भी सब्जी चाहिए रहती है, सिर्फ इससे काम नहीं चलता है। तो बस मैं पहले नमक और हींग डाल के इसको है ना पकने के लिए छोड़ दूँगी थोड़ी से। क्या होता है ना कि जब ये थोड़ा सा बैठ जाएगा ना तो मसाले का अंदाज़ा रहता है, अदरवाइज़ ये बहुत ज़्यादा लगता है तो मसाले भी उसी तरीके से ऐड किए जाते हैं। तो मैंने बहुत कम नमक डाल के इसको इस तरीके से ढक के रख दिया है, जल्दी से फटाफट से ये भी गल जाएगा। और इस बीच मैं अपनी चाय लूँगी। तो देखिए मेरा बेटा उठ चुका है, तो उससे पहले मैंने चाय जब छान ली थी तो उससे <laughs> उसके आसपास ही मैंने है ना विशु को फिर दूध गर्म करके दिया।
तो द उसके बाद मैं फिर अपनी चाय दोबारा ले कर के आई थी। तो मैं पहले इसे सेट करूँगी अच्छे से, नहीं तो ये फिर मुझे उठने नहीं देगा और कुछ ना कुछ परेशान करता है। तो इस बस इसके साथ साथ फिर हो गए थे मेरी सब्ज़ी रेडी। तो मैं इसमें डाल दूँगी मसाले। मसाले मेरे वही बेसिक से चलेंगे और जिसमें धनिया पाउडर मैं थोड़ा सा ज़्यादा ले लेती हूँ। और ये सब्ज़ी मेरे बच्चे नहीं खाते हैं, वो नहीं इस मतलब ऐसी सब्ज़ी बच्चे बहुत कम पसंद करते हैं। तो ये सिर्फ हमारे लिए बनेगी, तो मैं इसको थोड़ा सा अच्छे से चटपटा बना लेती हूँ। तो इसके अंदर मैंने अमचूर पाउडर और मेरी शक्कर ऐड की है और ये खट्टा मीठा बनता है तो ये बहुत अच्छा लगता है। तो बस इसे डाल के मैं थोड़ी देर इसे और भूनने रख दूँगी। तो साथ में मेरे जो है राजमा भी उबल चुकी है, तो मैं उसे बंद करके ही रखती हूँ, क्योंकि कई बारी अगर ऐसा होता है ना कि राजमा पकी नहीं होती है तो वो उतना है ना बनने में अच्छी नहीं लगती है। तो बस यहाँ मैं अपना जो है शक्कर डाल के इसे अच्छे से मिक्स करूँगी और इसे बहुत अच्छे तरीके से ना भून लूँगी कि ये काफ़ी अच्छे तरीके से है ना भुनी हुई लगे, हल्की हल्की सी मसाले भुने हुए हो। तो बस यहाँ मैं इसको है ना अलग से निकाल लूँगी एक बाउल में, क्योंकि इसमें मैं एक और पेस्ट बना लूँगी। दूसरे बर्तन में बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है मुझे, मैं उसी में ही बना लूँगी और चाहे तो एक छोटे से पैन में बना लेती हूँ। तो अब मैं इसमें बनाऊँगी अपना पेस्ट, और जो ये पेस्ट है ना ये काफ़ी अच्छा रहेगा, आप कोई भी सब्ज़ी इसमें ऐड कर पाएंगे, ये इतना ज़्यादा tasty बनता है। और मैं यूज़ कर रही हूँ सरसों का तेल, वैसे मैं घी भी यूज़ करती हूँ, बट क्योंकि अभी थोड़ा सा ना विंटर है तो थोड़ी देर बाद ना सब्ज़ी अलग से जमी हुई सी दिखती है, तो मैं सरसों का तेल ही यूज़ कर रही हूँ। और अदरवाइज़ मैं ना अपना जो तेल है, ऑयल है, ये सब कुछ चेंज करती रहती हूँ, एक जैसे मैं नहीं रखती हूँ। और कई बारी मैं घी में बना लेती हूँ, रिफाइंड में बना लेती हूँ, तो ऐसे चलता है। तो ये पेस्ट मैंने क्यों बनाया है, सुबह सुबह सभी को बहुत ज़्यादा जल्दी होती है और अगर आप प्याज अलग से काट के भूनेंगे ना तो उसमें बहुत टाइम लगता है। इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा इसको, और बल्कि है ना ये जलेगा भी नहीं, आप इसको ढक के भूनेंगे तो ये धीरे धीरे अपना जो है मसाला भुनता रहता है और बहुत अच्छे से जल्दी से भुन जाता है। इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और अगर आप पनीर के लिए बना रहे हैं तो इसमें कुछ भी मलाई या फिर है ना इसी में ही ऐड कर सकते हैं, काजू ऐड कर सकते हैं आप चाहें तो। तो ये मसाला है ना सभी सब्जियों के लिए बहुत अच्छा है। आप सूखी सब्जी ले लीजिए, आप लोबिया ले सकते हैं, आप राजमा, छोले जो चाहे बना लीजिए, इसमें अलग-अलग मसाले नहीं होंगे और ये इतना जल्दी सुपर फास्ट तरीके से मसाला रेडी होता है ना, साथ के साथ इसके आप दूसरे काम भी कर पाएंगे। तो मैं तो इसे जब है ना चढ़ा के रख देती हूँ तो साथ के साथ मैं दूसरे काम करने लग जाती हूँ। ऐसा मुझे बिल्कुल टेंशन नहीं होता कि अभी मुझे मसाला भूनना है, पहले प्याज जल ना जाए या फिर टमाटर डाल दिया है तो उसके बाद मसाला ना जल जाए कि मेरा पूरा ध्यान इसी पे रहे। तो इसमें ये सब ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब मैंने इसे थोड़ी देर के लिए ना ढक दिया था और ये जो घी है ना, सुबह जो आप कढ़ाई देख रहे थे जो ऊपर पानी के आ जाता है ना घी, तो वो निकाल लेती हूँ, तो उसे मैं सब्जी में ही यूज़ करती हूँ। तो इसमें मैं ऊपर से ऐड कर दूँगी उसको घी को, क्योंकि फिर वो रखा ही रह जाता है। तो मैंने सोचा अभी मैं इसको यूज़ ही कर लेती हूँ। तो यहाँ मैंने रख दिए हैं राइस। तो देखिए एक तरफ मेरा राइस रेडी हो रहा है, एक तरफ मेरी सब्जी बन चुकी है और यहाँ मेरी राजमा भी रेडी हो जाएगी। अब मैं खड़े मसाले इसमें से निकाल दिए हैं साइड में और चला के जो भी राजमा है ना उसको मैश करके देखती हूँ कि वो बहुत अच्छे तरीके से घुल गया हो, क्योंकि खड़ा खड़ा रहता है ना तो वो टेस्ट में अच्छा नहीं लगता है। तो ये मेरे मसाले हैं ना, मैं बीच में कुछ कुछ काम करके चलाती रही थी, तो इस तरीके से कर सकते हैं ढक के रख के। तो अगर राजमा बाई चांस या छोले ऐसे रह जाए तो ये पेस्ट ना मैं डायरेक्ट कुकर में डाल देती हूँ और वो सारा मसाला अच्छे से मिक्स हो जाता है। तो यहाँ मैं रेडी कर रही हूँ साथ में अपने बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट, क्योंकि आ, हम लोग तो रात के जो चावल है ना पुलाव वो खाने वाले हैं, पर बच्चे तो नहीं खाएंगे, तो इसलिए उनके लिए मैं एक सैंडविच बना दूँगी सब्जी का। मैं ले रही हूँ इसमें कुकुम्बर और टमाटर। साथ में मेरी राजमा जो है, माँ राजमा जो रेडी हो रही है, कम्प्लीटली हो ही चुकी है। और यहाँ अब मैं उन लोगों के लिए म्याऊनी जैसे लगा कर के एक सैंडविच बना लूँगी। वैसे तो मैं ऐसे कट कर रही हूँ, कई बारी मैं इसे बारीक है ना सब्जियों को चॉप कर लेती हूँ। शिमला मिर्च भी होता है, प्याज भी होता है, तब उनको है ना डायरेक्ट इस तरीके से म्याऊनी में मिक्स करके सैंडविच में लगा देती हूँ। तो ये बहुत ज़्यादा tasty लगता है, बच्चों को बहुत पसंद आता है। अरू तो अक्सर अपने स्कूल इसे बनवा के लेके जाती है। ये ब्रेड है तो मैं ना इन्हें सेकती ज़रूर हूँ। तो साथ में देखिए मेरा है ना ये भी काम हो ही गया। तो मैंने ना इसमें दूध की मलाई जो होती है वो ऐड कर रही हूँ, क्योंकि क्रीम तो वो ऐसा है कि आपने कुछ प्लान किया है तभी आप क्रीम वगैरह ला सकते हैं। तो अगर ऐसा रहता है ना कि कुछ प्लान ही नहीं है, आपको रात में एकदम से लगा कि सुबह क्या बनाना है, तो <laughs> इस वजह से मेरे पास अक्सर क्रीम बहुत कम ही रहती है।
तो क्रीम रहे तो आप वो भी ऐड कर लीजिए। मैंने मलाई ही निकाल के डाल देती हूँ ज़्यादातर, तो मुझे तो वही सही लगता है। बहुत इकट्ठी हो जाती है मलाई, मुझे घी निकालना पड़ता है। तो बस यहाँ पे मैं ब्रेड को है ना घी लगा के अच्छे तरीके से है ना सेक दूँगी, क्योंकि ब्रेड है तो मैं कच्ची नहीं देती हूँ, सेक के ही देती हूँ, घी में, बटर में, जिसमें भी होता है। तो ये इससे और अच्छा टेस्ट आ जाता है। और ये लोग है ना बड़े मज़े से खाते भी हैं। इसमें ऐसा रहता है कि मैं कोई भी सब्ज़ी ऐड कर दूँ ना तो बहुत अच्छे से खा लेंगे। तो यहाँ मेरे राइस रेडी हो गए हैं, एक तरफ ये भी बन चुका है। तो बस अब यहाँ पे है ना जो थोड़ा बहुत जो मेरे पास धनिया था मैं उसको ऐड कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा धनिया नहीं था, और धनिया ना मैं अक्सर जो धनिया पत्ती रहती है वो मैं अक्सर भूल ही जाती हूँ, कभी नहीं डाल पाती हूँ। अभी थोड़ा था तो फिर मैंने इसमें ऐड कर दिया, नहीं तो फिर है ना वो गलने शुरू हो जाते, चाहे आप काट के ही रख लीजिए किसी में तो भी। तो बस अब यहाँ पे मैं थोड़े बहुत जो और मेरे पास सब्जी और ब्रेड थे तो मैं उसमें से और बच्चों के लिए सैंडविच बना दूँगी, और जो लास्ट की रहती है ना वो तो फ़ोल्ड करके मैं खुद के ही लिए बना लेती हूँ, क्योंकि वो बच्चे नहीं खाते हैं, सिंगल सा रहता है। तो देखिए साथ में मेरी तीन तीन चीज़ें रेडी हो गई। चौथा एक ब्रेकफास्ट रेडी हो गया, मेरा किचन मैंने क्लीन कर लिया है, अपने जो गैस स्टोव को भी मैं क्लीन कर दूँगी। तो आप देख सकते हैं बहुत सारे काम झटपट हो गए, खाना बन गया, तो बहुत इजी हो जाता है इस तरीके से बनाना। आप बस मैं यहाँ लंच पैक करके नहीं दिखा रही हूँ, वो तो <laughs> जब सब बन ही गया है तो लंच पैक हो ही जाएगा। तो ये देखिए मेरी सब्जी वगैरह सब कुछ रेडी हो गया है, और यमी सा जो है राजमा, दाल राजमा बिल्कुल बढ़िया तरीके से रेडी हो गया। और मेरा देख के दोबारा से मन हो गया है कि मैं इसे दोबारा बनाऊंगी, क्योंकि मैं व्लॉग बहुत लेट पोस्ट करती हूँ। तो बस ये मेरा बिल्कुल अच्छा सा तैयार हो गया है खाना, तो झटपट बनाया है। अब मैं बना लूँगी हस्बैंड के लिए चाय, और क्योंकि चाय मैं अपनी बहुत सुबह सुबह पी चुकी होती हूँ। तो ये है मेरा रात का जो पुलाव है वो है उस, और साथ में जो चाय बन रही है। और हम लोग है ना अभी यही नाश्ते में लेने वाले हैं। हाँ, मैं दो बार चाय ले लेती हूँ, कई बारी जब ज़्यादा भी बन जाती है तब भी, और नहीं तो नहीं भी। तो बस ये जो पुलाव है ये तो डेफिनेटली राजमा से ही खाने वाले हैं, क्योंकि इनको इस टाइप के से है ना सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। तो सुबह कुछ भी हो, कुछ भी बनाऊंगी तो साथ में कोई सब्ज़ी ज़रूर ले लेते हैं। तो यहाँ थोड़ा सा मैंने अपने लिए निकाल लिया है, क्योंकि मैं बाद में खाऊंगी और पहले मैं लगा दूंगी इनके लिए। तो बस यहाँ तक था मेरा ये ब्लॉग। पसंद आए, कुछ यूज़फुल लगे तो इसे लाइक करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना। तो ये देखिए मेरे बेटे की पढ़ाई कैसे भी करता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching, bye.